हेलो फ्रेंड्स, मैं आनंद सर आप सबका सेल्फ गाइड स्टडी सेंटर में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं ग्रुप डी, जो रेलवे ग्रुप डी का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें पूछे जाने वाले बहुत सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जिनकी आने की संभावना सौ परसेंट है। आइए चलिए देखते हैं वो क्वेश्चन कौन कौन से हैं जो कि पूछे जाने की संभावना है। पहला जो क्वेश्चन है वो है फेफड़ों में रक्त पहुंचाने वाला अंग है। फेफड़ों में रक्त पहुंचाने वाला अंग है, तो वो अंग कौन सा है? फेफड़ों में जो रक्त पहुंचाने का कार्य करता है वो करता है दायां अलिंद। दायां अलिंद जो है वो फेफड़ों में रक्त पहुंचाने का कार्य करता है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, रक्त का कौन सा कण जीवाणु से रक्षा करता है? तो रक्त का कौन सा कण जीवाणु से रक्षा करता है? ऑप्शन है पहला लाल रक्त कण, दूसरा श्वेत रक्त कण, तीसरा है जो रक्तवारी, चौथा है जीवाणु। तो इसमें से आपका आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा श्वेत रक्त कण। ये श्वेत रक्त जो कण है ये आपका जीवाणुओं से रक्षा करता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, वृक्क की आकृति होती है। तो वृक्क की आकृति कैसी होती है? वृक्क की आकृति है तो इसका ऑप्शन ये है, ए है सेम के बीज के समान, बी है मटर के समान, सी है केले के समान और डी है सेब के समान। तो इसमें से कौन सा हो जाएगा? तो ये इसका आंसर जो हो जाएगा वो सेम के बीज के समान हो जाएगा, वृक्क की आकृति होती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन जो है, खसरा रोग का प्रमुख लक्षण है। तो खसरा रोग का प्रमुख लक्षण क्या होता है? खसरा रोग का प्रमुख लक्षण है का इसका ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन है दस्त होना, उल्टी होना, शरीर पर छोटे छोटे दाने निकलना और इसके बाद है चेहरा पीला होना। तो खसरा रोग का प्रमुख लक्षण जो है वो आपका ऑप्शन सी सही हो जाता है, शरीर पर छोटे छोटे दाने निकलना। और इसके बाद अगला जो देखते हैं क्वेश्चन पांचवा है, ये क्वेश्चन जो है टेटनस का लक्षण है। टेटनस का लक्षण क्या होता है जिससे पता चलता है कि टेटनस की बीमारी हुई है? तो उसका ऑप्शन देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है पेट में दर्द रहना, दूसरा ऑप्शन है टॉन्सिल बढ़ना और तीसरा ऑप्शन है ठंड लगना और चौथा ऑप्शन है जबड़ा जकड़ना। तो इसमें आपका टेटनस का लक्षण जो है इसका सही उत्तर जो होगा वो जबड़ा जकड़ना हो जाएगा।
इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है, बड़ी आंत में जीवाणुओं के द्वारा किस विटामिन का संश्लेषण किया जाता है? तो इसका ऑप्शन देख लेते हैं। बड़ी आंत में जीवाणुओं के द्वारा किस विटामिन का संश्लेषण किया जाता है? ऑप्शन ए है विटामिन के, ऑप्शन बी है विटामिन बी, ऑप्शन सी है विटामिन ई और ऑप्शन डी है सभी। तो बड़ी आंत में जीवाणुओं के द्वारा किस विटामिन का संश्लेषण किया जाता है? तो ये सारे विटामिन का संश्लेषण किया जाता है। और एक चीज़ मैं ये कहना चाहूँगा कि ये अगर आप लोगों ने मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। और ये ये फेसबुक पेज से आप लोग जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, नीचे फेसबुक का भी लिंक दिया हुआ है और यूट्यूब का भी लिंक दिया हुआ है। आइए चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है वो पागुर, जिसे इंग्लिश में रेमिनेंट कहते हैं, पागुर करने वाले जानवरों में सेलुलोज का पाचन कहाँ होता है? तो पागुर करने वाले जानवरों में सेलुलोज का पाचन कहाँ होता है? ऑप्शन देख लेते हैं इसका। ऑप्शन है ए में आमाशय में, बी है छोटी आंत में, सी है आहार नाल में और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर जो हो जाता है वो ए हो जाएगा, आमाशय में। इसके बाद आठवां क्वेश्चन देखते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये है प्रोटीन में कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के अलावा कौन सा तत्व उपस्थित रहता है? तो प्रोटीन में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अलावा कौन सा तत्व उपस्थित होता है? तो यहाँ पर देख लेते हैं ऑप्शन क्या क्या है। नाइट्रोजन है, फास्फोरस है और फेरस है। तो इसमें देख लेते हैं और चौथा जो है सभी। तो आपका सही उत्तर जो हो जाएगा वो सभी हो जाएगा। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है, नौवां क्वेश्चन है, वो डॉक्टरी आला स्टेथोस्कोप का वैज्ञानिक नाम है। तो डॉक्टरी आला स्टेथोस्कोप का वैज्ञानिक नाम जो होता है वो, इसका ऑप्शन देख लेते हैं पहले। पहला जो ऑप्शन है वो स्फाइग्मोमैनोमीटर होता है, बी दूसरा ऑप्शन है फोनोकार्डियोग्राम, तीसरा ऑप्शन है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम और इसके बाद जो चौथा ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसमें आपका सही उत्तर हो जाएगा जो वो बी हो जाएगा, फोनोकार्डियोग्राम। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, दसवां क्वेश्चन कौन सा है? तो दसवां क्वेश्चन है, छिपकली के हृदय में कोष्ठों की संख्या कितनी होती है? तो छिपकली के हृदय में कोष्ठों की संख्या होती है ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी है तीन, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी पाँच। तो आंसर इस, इसका जो हो जाता है वो चार, आपका आंसर नंबर सी सही है। इसके बाद अगला क्वेश्चन जो है, अशुद्ध रक्त सर्वप्रथम हृदय के किस कोष्ठ में आता है? तो अशुद्ध रक्त सर्वप्रथम हृदय के किस कोष्ठ में आता है? तो पहला इसका ऑप्शन है राइट ऑरिकल, दूसरा है लेफ्ट ऑरिकल और तीसरा है राइट वेंट्रिकल।
और चौथा ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसमें आपका जो सही आंसर है वो हो जाएगा राइट ऑरिकल। राइट ऑरिकल अशुद्ध रक्त सर्वप्रथम हृदय के राइट ऑरिकल कोष्ठ में आता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, सलाइन वाटर किस रक्त नली में चढ़ाया जाता है? तो सलाइन वाटर किस रक्त नली में चढ़ाया जाता है? तो इसका ऑप्शन जो है देखते हैं, वो पहला ऑप्शन है आर्टरी आर्टेरी और बी इसका दूसरा ऑप्शन देखते हैं वेन, और सी इसका जो ऑप्शन है दोनों में है, और चौथा ऑप्शन है कोई नहीं। तो इसमें आपका जो सही हो जाएगा वो वेन। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला जो क्वेश्चन है तेरहवां, वो नॉर्मल सलाइन में सोडियम क्लोराइड की मात्रा होती है। तो नॉर्मल सलाइन में सोडियम क्लोराइड की मात्रा कितनी होती है? तो ऑप्शन देख लेते हैं नौ परसेंट, अगला है बी है एक दशमलव नौ परसेंट, और इसके बाद है अगला सी पॉइंट नौ परसेंट, और डी है जो ऑप्शन दो परसेंट। तो इसमें आपका सही उत्तर हो जाएगा पॉइंट नौ परसेंट। इसके बाद चौदहवां क्वेश्चन देख लेता है कि क्या है, यदि आर बी सी को आइसोटोनिक घोल में डाला जाए तो वह क्या होगा? यदि आर बी सी को आइसोटोनिक घोल में डाला जाए तो क्या होगा? तो इसका ऑप्शन है फट जाएगा, बी ऑप्शन है फूल जाएगा, सी सिकुड़ जाएगा, डी समान रहेगा। तो आपका सही आंसर हो जाएगा डी समान रहेगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, इसमें है आर एच रोग में पिता आर एच प्लस तथा माता आर एच निगेटिव और भ्रूण होता है। इसमें आंसर जो हो जाएगा आपका, ऑप्शन पहले देख लेते हैं, R H plus, R H minus या दोनों हो सकता है, और चौथा जो है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा R H plus, R H plus आपका सही उत्तर हो जाएगा इसमें। इसके बाद ये देखिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो सोलहवां क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक सामान्य मनुष्य का रक्तदाब कितना होता है? तो एक सामान्य मनुष्य का रक्तदाब अस्सी बटे एक सौ बीस, सौ बटे अस्सी, एक सौ बीस बटे अस्सी और अस्सी बटे सौ। तो इसका जो सही आंसर है वो एक सौ बीस बटे अस्सी होता है। ये बहुत बार एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। इसके बाद देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है रक्त वर्ग बी निम्न में से किस रक्त किससे रक्त ले सकता है? तो रक्त वर्ग बी जो बी ब्लड ग्रुप होता है वो किससे रक्त किससे ब्लड ले सकता है? तो इसमें ऑप्शन है पहला सभी से, और दूसरा ऑप्शन है ए बी और ओ से, और तीसरा जो ऑप्शन है बी और ओ से, और चौथा जो ऑप्शन है वो है ए बी और बी और ओ से। तो इसमें से आपका सही आंसर जो होता है वो बी सी वाला ऑप्शन आपका सही आंसर है, बी और ओ से रक्त ले सकता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, सौ एम एल रक्त औसतन हीमोग्लोबिन की मात्रा मनुष्य में होती है। तो सौ एम एल रक्त औसतन हीमोग्लोबिन की मात्रा मनुष्य में कितनी होती है? तो ऑप्शन देख लेते हैं, अस्सी से सौ मिलीग्राम, चौदह मिलीग्राम, चौदह ग्राम या चौथा ऑप्शन है चार ग्राम। तो इसमें से आपका सही आंसर जो होगा वो चौदह ग्राम हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन जो देखते हैं, इसमें अगला क्वेश्चन जो है वो भ्रूण अवस्था में आर बी सी का निर्माण कहाँ होता है? तो भ्रूण अवस्था में आर बी सी का निर्माण ऑप्शन देख लेते हैं इसका कहाँ होता है, यकृत में, बी हड्डी में, और फिर इसके बाद सी देख लेते हैं, सी हृदय में और डी प्लासेंटा में। तो इसका जो सही उत्तर है वो आपका हो जाएगा यकृत में। इसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो है रक्त में पाए जाने वाले प्रोटीन हैं। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। तो इसका आपका आप ऑप्शन देख लेते हैं। इसमें रक्त में पाए जाने वाले प्रोटीन, ए हो जाएगा अल्ब्यूमिन हो जाएगा, बी प्रो प्रोथ्रोम्बिन हो जाएगा और सी हो जाएगा फाइब्रिनोजेन और डी है जो सभी। तो इसमें आपका जो सही उत्तर है वो ऑप्शन नंबर डी है, सभी। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं, गाय के दूध में किसका किसके कारण पीलापन रहता है? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किसके कारण पीलापन रहता है। तो पहला ऑप्शन देखते हैं केसिन के कारण, दूसरा ऑप्शन देखते हैं केरोटीन के कारण और तीसरा ऑप्शन देखते हैं हम, तीसरा ऑप्शन जो है लेसिन के कारण। इसके बाद देखते हैं चौथा ऑप्शन जो है लैक्टिक अम्ल के कारण। तो इसमें आपका सही उत्तर जो हो जाएगा वो कैरोटीन के कारण, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। इसके बाद अगला जो है क्वेश्चन, एच I we की खोज किसने की थी? एच I we की खोज किसने की थी? तो ऑप्शन इसका है कोल्फ, बी ऑप्शन है लुक मॉन्टेनियर, सी है फ्लेमिंग और डी है एडवर्स एडवर्ड जेनर। तो इसका सही उत्तर जो है वो लुक मॉन्टेनियर, लुक मॉन्टेनियर ने एच I we की खोज की थी। इसके बाद अगला क्वेश्चन जो देखते हैं वो है पौधों में वाष्पोत्सर्जन दर के निर्धारण के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? पौधों में वाष्पोत्सर्जन दर के निर्धारण के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? इसका पहला ऑप्शन जो है पोटामीटर, बी जो ऑप्शन है वो porometer, C barometer, D tensiometer. तो इसका सही उत्तर है ए पोटामीटर।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। आ, ये देखिए, Central Sugar Cane Breeding Research Institute कहाँ है, कहाँ स्थित है? तो Central Sugar Cane Breeding Research Institute कहाँ स्थित है? तो ये आपका ऑप्शन देख लेते हैं। लखनऊ है ऑप्शन नंबर ए, भोपाल है बी, और तीसरा ऑप्शन जो है कोयम्बटूर है, चौथा है जबलपुर। तो इसमें हम सही उत्तर जो है वो कोयम्बटूर हो जाएगा। इसके बाद अगला चलिए क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है। तो अगला क्वेश्चन जो है, मानव त्वचा पर पाए जाने वाला वर्ण है। तो मानव त्वचा पर पाए जाना वर्ण, सॉरी यहाँ वर्ण की जगह पे वर्णक होगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा वर्णक रहेगा। मानव त्वचा पर पाए जाने वाला वर्णक क्या है? तो ऑप्शन है ए है मेलानिन, बी है कैरोटीन, सी है लाइकोपीन, डी है फाइटोक्रोम। तो इसमें सही आंसर जो है वो है मेलानिन। और आज के लिए बस इतना ही। आज पच्चीस क्वेश्चन है जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और एग्जाम्स में पूछे जाने की संभावना है। और इसके बाद आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, अगर जो लोग पहली बार ये चैनल देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही साथ इसे लाइक करें और शेयर करें, अपने दोस्तों को भी बताएं। और एक चीज़ मैं ये बता रहा हूँ कि अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ रहेगा, आप वहाँ पर से जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।